Welcome to Achievers Academy. तो शुरू करते हैं section A sample question paper का। 24 क्वेश्चंस हैं SECTION A में। ऑल 24 क्वेश्चंस आप इस वीडियो में देखोगे विद फुल एक्सप्लेनेशन। आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है किस तरह से क्वेश्चंस करना है। तो वीडियो ध्यान से देखना, पेशेंस के साथ देखना। हर एक, एक जो क्वेश्चन है उसके चारों ऑप्शन किस तरह आपको चूज़ करना है, उसमें से करेक्ट ऑप्शन पूरा आपको वीडियो में दिखाया है मैंने, अच्छे से बता रखा है आपको। ध्यान से वीडियो देखना। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं वीडियो। Let's start. तो शुरू करते हैं section A. Section A consist of 24 question, जो कि आपको कल भी मैंने बताया था जब पेपर एक्सप्लेन किया था। और उन 24 में आपको 20 करने हैं। बेहतर होगा आप पहले सेलेक्ट कर लीजिए आपको कौन से करने हैं, वही 20 आपको करना है। 24 करने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। आप सोचो कि हमने 24 कर दिए आपको राइट में नंबर मिलेंगे, ऐसा नहीं है। तो 20 ही के इवेल्युएट किए जाएंगे, वो भी जो पहले किए हैं। अब यदि आपने पहले वाले आपने गलत कर दिए, बाद वाले सही किए हैं, तो आपके वो रॉन्ग वाले ही काउंट होंगे। तो इसलिए आप सेलेक्ट करोगे क्वेश्चंस को, जो क्वेश्चन आपको सही लग रहा है वो आपने कर लेना है, राइट। जो आपको बिल्कुल श्योर शॉट है वो 20 आपको छांटने हैं, वही 20 आपको करने हैं। तो क्वेश्चन फर्स्ट क्या है? Reema took 5 M L of lead nitrate solution. किस चीज़ का लिया? लेड नाइट्रेट सॉल्यूशन का 5 एम एल लिया है। In a beaker and added approximately 4 M L of potassium iodide solution to it. What would she observe? क्या होता है? देखो लेड नाइट्रेट, लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या होता है आपका? लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला होता है P V N O three whole twice. Potassium iodide क्या होता है आपका? के आई। तो इसकी रिएक्शन करा लेते हैं फटाफट से। तो ये हो गई रिएक्शन आपकी P V N O three whole twice plus K I. ये दोनों जब मिलते हैं तो क्या बनता है आपका? P V I two plus potassium nitrate बन जाता है के एन ओ थ्री, और इस तरह से आपकी रिएक्शन बैलेंस हो जाती है। अब कलर क्या होता है पूछा है आपसे, व्हाट वुड शी ऑब्जर्व। तो यदि सपोज ये आपका टेस्ट ट्यूब में उसने लिया है potassium iodide and lead nitrate, ठीक है, तो लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड लिया हुआ है, तो क्या होगा कुछ समय बाद ये लेड नाइट्रेट है सपोज और प्लस पोटेशियम आयोडाइड इसके अंदर है, तो क्या होगा आफ्टर सम टाइम जो कलर दिखेगा वो क्या दिखेगा इस टेस्ट ट्यूब के अंदर आफ्टर द रिएक्शन जो कलर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका? येलो कलर हो जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह से येलो कलर इसमें दिखेगा। तो ये येलो कलर किस वजह से होगा? Because of the formation of lead iodide, ठीक है। तो ये क्या है आपका पी वी आई टू, और जब आप इसको कुछ समय रखोगे तो ये केवल नीचे सेटल हो जाएगा, क्लियर। ये ऊपर दिखेगा मैंने, ये नीचे सेटल हो जाएगा। तो ये क्या है आपका? लेड आयोडाइड बना। लेड आयोडाइड क्या है आपका? येलो प्रेसिपिटेट बनता है, ध्यान आ गया, क्लियर हो गया, वेरी गुड। तो ये क्या है, द सॉल्यूशन टर्न्स रेड, गलत है। येलो प्रेसिपिटेट वाज फॉर्म्ड, तो हमने देखा यस येलो प्रेसिपिटेट बना है, तो हमारा बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। वाइट प्रेसिपिटेट वाज फॉर्म्ड, ये भी रॉन्ग है। The reaction mixture became hot, ये भी नहीं है। तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। तो हमारा आंसर क्या हो गया यहाँ पर, option B is the correct answer. अब देखो बच्चों second question, identify A in the following experiment. Identify gas A, ठीक है। अब गैस कौन सी है, यहाँ पर देखो जो आपको फिगर दिख रही है इसमें आपको गैस दिख रही है, ये आपको गैस ए दिख रही है, burning of a gas A with pop sound. तो ये ध्यान होगा तुमको कि जब ये जिंक हमने लिया है टेस्ट ट्यूब में, जिंक ग्रेन्यूल लिया है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लिया है, जिंक लिया है, H two S O four लिया है, तो ये दोनों जब रिएक्शन करते हैं तो क्या बनता है, जिंक सल्फेट बन जाता है और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है। तो ये जो ए है वो क्या है, हाइड्रोजन गैस है। और हाइड्रोजन गैस का आइडेंटिफिकेशन क्या होता है, बबल्स दिखेंगे आपको इस तरह के, और प्लस पॉप साउंड के साथ ये बर्न होती है। इसकी रिएक्शन भी देख लो एक बार बच्चों, जेड एन एस ओ फोर होता है, gives Z N plus H two S O four gives Z N S O four, Z zinc sulphate plus hydrogen gas निकलती है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पर आपके गैस के नाम दिए हुए हैं। ए ऑप्शन नाइट्रोजन नहीं है, B option hydrogen, yes the correct option, oxygen, carbon dioxide, ये दोनों भी रॉन्ग है। तो आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है यहाँ पर, आंसर क्या है आपका, answer is option B is correct here. तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये एक्टिविटी आपको ध्यान होगा, अपने बुक में देख रखी है, मैंने वीडियो में भी आपको ये एक्टिविटी स्पेशली एक्सप्लेन की हुई है। तब बच्चों देखते हैं क्वेश्चन थ्री क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दिख रहा है। ये मेटल है, मेटल ने डाइल्यूट एच सी एल के साथ में रिएक्शन किया, देखो ये दोनों रिएक्शन कर रहे हैं। फिर ये दिखाया आपको इस तरह से दिखाया ये कि आफ्टर रिएक्शन प्रोडक्ट बने मेटल सॉल्ट एंड गैस। तो रिएक्शन किस तरह से है, ये मेटल हो गया प्लस डाइल्यूट एच सी एल हो गया, ये दे रहा है metal salt and plus gas जो कि क्या है, हाइड्रोजन गैस है, हमें पता है ये, क्योंकि एच जो मेटल डाइल्यूट एच सी एल तो हाइड्रोजन गैस निकलती है और मेटल एसिड से रिएक्शन करता है तो मेटल सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस, ये तो तुम्हें याद हो गया होगा। अब देखो यहाँ पर कौन सा मेटल रिएक्ट करेगा, पूछा है which of the following two combinations are correct. तो इनमें मेटल दिए हैं और दिया गैस इवॉल्व। देखो वही मेटल रिएक्ट करेगा जो डिस्प्लेस कर पाएगा हाइड्रोजन को, यानी कि यहाँ पर आपकी रिएक्टिविटी सीरीज काम आने वाली है एक चीज़, और जब वो डिस्प्लेस कर पाएगा तभी रिएक्शन होगा, तभी गैस इवॉल्व होगा। तो देखते हैं कौन से ऑप्शन आपके करेक्ट हैं। अब कॉपर है, कॉपर हाइड्रोजन के नीचे आता है रिएक्टिविटी सीरीज में, तो copper is less reactive, copper क्या है, लेस रिएक्टिव है देन हाइड्रोजन, तो ये तो रिएक्शन नहीं करने वाला है। आयरन मोर रिएक्टिव है हाइड्रोजन से, आयरन रिएक्शन कर लेगा और गैस भी इवॉल्व हो रही है, वेरी गुड, बिल्कुल सही ऑप्शन है ये। मैग्नीशियम, अब मैग्नीशियम भी मोर रिएक्टिव है, हमें पता है मैग्नीशियम तो आयरन से भी ज़्यादा रिएक्टिव है, तो रिएक्टिव तो है ही हाइड्रोजन से, लेकिन यहाँ पर लिखा है गैस इवॉल्व नहीं हो रही है, तो ये ऑप्शन आपका रॉन्ग हो जाता है क्योंकि गैस इवॉल्व होगी।
और जिंक जो है, जिंक है वो भी हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव है और गैस भी इवॉल्व हो रही है, तो हमारे टू एंड फोर ये दोनों ऑप्शन हमारे करेक्ट हो जाते हैं। देखते हैं option A one two one and three, नहीं ये गलत है दोनों ऑप्शन हमारे। बी वन एंड फोर ये भी रॉन्ग हो गया क्योंकि वन रॉन्ग है। फिर two and three, three wrong है यहाँ पर। D option two and four is the correct option. तो हमारा जो आंसर आया यहाँ पर क्या है आपका, option D is the correct answer. Clear हो गया, very good. Question number four, which of the following correctly represents a balanced chemical equation. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पर आपके फोर ऑप्शन दिए हैं, इनमें आपको देखना है किसमें रिएक्शन बैलेंस्ड है। ठीक है, रिएक्शन सब में आयरन है, सब में वाटर है, स्टीम जो कि गैस के फॉर्म में है, आपको दिख रहा है यहाँ पर गैस लिखा हुआ है। तो आयरन स्टीम से रिएक्शन करता है, आपको पता है कि iron one two and three oxide बनता है और हाइड्रोजन गैस, तो ये सारे तो करेक्ट है। अब इसमें बैलेंस का पूछा है, वही आपको देखना है केवल। तो देखो आयरन यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर वन है, ये ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा, नहीं है सही। Second option F E three, three F E ठीक है, फोर टू ज़ा एट एच, फोर टू ज़ा eight H, four O, four O, ये आपका सही बनता है B option. Third C option भी देख लेते हैं, three F E, three F E सही है, एच टू यहाँ पर भी एच टू सही है, O four O single wrong हो गया यहाँ पर आपका, three F E, three F E, four H two, four नहीं है यहाँ पर, ये भी रॉन्ग हो गया। वैसे भी आपको तीनों चीज़ों को देखना है कि रिएक्शन में तीनों बैलेंस होना है, तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। आंसर क्या हो गया आपका, ऑप्शन बी। आपका यदि सेकंड या फर्स्ट ऑप्शन, जब भी कोई ऑप्शन सही निकल जाता है, इसका ये मतलब नहीं आप लास्ट का ऑप्शन नहीं पढ़ोगे, वो पढ़ना ज़रूरी है जिससे आप बिल्कुल श्योर शॉट हो जाओ कि हाँ ये ऑप्शन ही है मेरा करेक्ट है। जैसे मेरा बी सही था, मुझे ज़रूरत नहीं थी सी और डी की, लेकिन वो पढ़ना ज़रूरी है। ये आप भी प्रैक्टिस में लाओगे चीज़ें, ये नहीं कि फर्स्ट ऑप्शन सही हो गया तो उसको टिक किया और आगे बढ़ गए। Question five, the graph given below depicts a neutralization reaction. देखो ये आपको ग्राफ दिया हुआ है, पूछा है आपसे, आपको कहा जा रहा है कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन डिपिक्ट कर रहा है, ये मतलब acid plus alkali give salt and water. हमें पता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होता है, ठीक है, जिसमें आपका एसिड और एल्कली आप ऐड करते हो, means acid plus base give salt and water, ठीक हो। अब the pH of the solution changes as we add excess of acid to an alkali. अब ए, चूंकि ए फोर्टीन पर इसलिए इसको एल्कली बोला जा रहा है क्योंकि यहाँ पर स्ट्रॉन्ग बेस होता है और ये एल्कली होता है आपका एन ए ओ एच, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है, आपको एसिड इसमें ऐड किया जा रहा है, एसिड ऐड किया जा रहा है तो क्या होगा, ये थोड़ा थोड़ा इसका जो एल्कलाइन नेचर होगा वो कम होगा, बेसिक नेचर कम होना शुरू होगा। Which letter denotes the area of the graph where both acid and salt are present. आपको बताना है जहाँ पर दोनों एसिड और सॉल्ट प्रेजेंट है, मीन्स बेस ना हो। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, थोड़ा सा बस आपको कई बार क्या होता है बच्चे देखते हैं कि अच्छे इस तरह से ये तो हमने किया नहीं है, तो पहली बात तो आपको क्वेश्चंस की बहुत प्रैक्टिस करनी है। दूसरा, बिल्कुल घबराना नहीं है, बहुत आराम से आपको करना है। देखो ए क्या है आपका 14 पर है, बेस है, ये यहाँ से बी पर आया, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग बेस से थोड़ा थोड़ा कम होता जा रहा है बेसिक नेचर, क्योंकि इसमें एसिड ऐड किया जा रहा है। सी पर आते आते ये न्यूट्रल हो गया 7 पर, ठीक है, यहाँ पर ये न्यूट्रल है। अब क्या होगा, यहाँ पर बेस तो ख़त्म हो गया, तो सिंपल यहाँ पर एसिड और सॉल्ट बचेगा, तो यहाँ पर डी आप कह सकते हो जहाँ पर ये एसिड है। तो ऑप्शन देख लेते हैं ए बी सी और डी, तो option D is the correct answer यार। तो जब तक आप अच्छे से ना समझ लो उसको मत करना आगे। अब देखते हैं question number 6, in the reaction of iron with copper sulphate solution, copper sulphate plus iron gives copper plus F E S O four. बहुत सिंपल रिएक्शन दी आपको ये, ये आपको ध्यान होगा कि हमने एक टेस्ट ट्यूब ली और उस टेस्ट ट्यूब में हमने ऐड किया कॉपर सल्फेट, ठीक है, जो हमने कॉपर सल्फेट यहाँ पर ऐड किया और उसके अंदर हमने क्या डाला था, एक आयरन नेल डाल दी थी, याद आ रहा है आपको, ठीक है, आयरन नेल हमने यहाँ पर डाली है आपकी, और उसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पर ये आयरन नेल है। अब जब रिएक्शन होगी कुछ समय बाद क्या होगा, जब आप देखोगे तो रिएक्शन के बाद यहाँ पर क्या होगा, ये यहाँ पर टेस्ट ट्यूब है, इसका जो कॉपर सल्फेट है वो क्या होगा, थोड़ा ग्रीन कलर का फेरस सल्फेट बन जाएगा, ये ये ग्रीन हो जाएगा, फेरस सल्फेट बन जाएगा, और जो आपकी आयरन नेल है उसके ऊपर आपको ब्राउन कलर का कॉपर दिखेगा। तो ये आपकी रिएक्शन थी, आपको ध्यान होगा ये बिफोर रिएक्शन है और ये आफ्टर रिएक्शन है। तो कॉपर सल्फेट के अंदर, कॉपर सल्फेट यहाँ पर ब्लू कलर का है, ठीक है, और ये आयरन नेल है, यहाँ पर ये क्या बन गया आपका फेरस सल्फेट बन गया, और जो नेल है उसके ऊपर क्या हो गया कॉपर। ये आपकी रिएक्शन है। अब पूछा आपसे which option in the given table correctly represents the substance oxidized and reducing agent. अब यहाँ पर आपसे पूछा है कि कौन सा सब्सटेंस ऑक्सीडाइज हो रहा है, कौन सा रिड्यूस हो रहा है। तो मैंने आपको वीडियो में भी ये चीज़ बता रखी है, बहुत ध्यान से यदि वीडियो नहीं देखा है तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन वाला वीडियो आप देख लेना जाकर फर्स्ट चैप्टर का, ठीक है। यहाँ पर क्या है, ये आपका कॉपर सल्फेट है और आयरन है। रिएक्शन साइड में आपको देखना है, सिंपल, बहुत सिंपल है। आपको पता है कि जिस सब्सटेंस में आफ्टर रिएक्शन आप देखोगे ऑक्सीजन ऐड हो गई, वो ऑक्सीडाइज हुआ है, दूसरा रिड्यूस हुआ है। अब यहाँ पर क्या है, आयरन में ऑक्सीजन ऐड हुई है, तो यानी आयरन क्या है, ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक है, यही हमने देखा है। फिर पूछा है कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट है, तो भाई जो ऑक्सीडाइज हो जा होता है ना वही रिड्यूसिंग एजेंट होता है। मैंने बताया भी था स्पेशली ये चीज़, क्योंकि ये ऑक्सीडाइज खुद तो हुआ है लेकिन इसने दूसरे को रिड्यूस किया ना, यहाँ से ऑक्सीजन को इसने लिया है, यानी इसने रिड्यूस किया है, तो रिड्यूसिंग एजेंट हो गया और ऑक्सीडाइज हो गया। अब ऑप्शन देख लेते तो समझ में आ गया अच्छे से, जो ऑक्सीडाइज होता है वो रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ध्यान रखना, और जो रिड्यूस, रिड्यूस होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। यदि मैं कॉपर सल्फेट की बात करूं तो ये रिड्यूस हुआ है और इसलिए ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है क्योंकि इसने ऑक्सीजन प्रोवाइड की है। तो एजेंट तो वही होगा ना जो प्रोवाइड कर रहा है कोई चीज़। अब आयरन ने इसको रिड्यूस किया है, मीन्स इसने इससे ऑक्सीजन को लिया है, तो ये रिड्यूसिंग एजेंट हो गया और ऑक्सीडाइज हुआ है खुद से, ठीक है, ऑक्सीजन यहाँ पर ऐड हो गई है। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए है आपका substance oxidised iron, reducing agent iron, तो ये हमने आंसर निकाल लिया है, ठीक है, correct, option A is correct here. B wrong हो गया क्योंकि आयरन तो ठीक है लेकिन आयरन सल्फेट रॉन्ग है यहाँ पर, यहाँ पर कॉपर रॉन्ग है, आयरन सही है, यहाँ पर भी कॉपर सल्फेट रॉन्ग है, आयरन सही है। तो हमारा option A is the correct answer. तो आंसर क्या है यहाँ पर, ऑप्शन ए। तो बहुत सिंपल से क्वेश्चंस हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चंस हैं, समझ में आ रहे होंगे अच्छे से, वेरी गुड। बढ़ते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की ओर। The chemical reaction between copper and oxygen can be categorised as. अरे बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, कॉपर है, ऑक्सीजन है और बन गया आपका सी यू ओ, जो आपको बहुत अच्छे से रिएक्शन याद हो गई होगी, कई बार कर रखा है। तो ये क्या है आपका भाई, टू सब्सटेंस है, एक सब्सटेंस बना है, कौन सी रिएक्शन हो गई है, ये रिएक्शन हो गई आपकी कॉम्बिनेशन रिएक्शन। ध्यान आ गया आपको, यस वेरी गुड। तो यहाँ पर देख लो, डिस्प्लेसमेंट नहीं है, डिकम्पोजिशन नहीं है, कॉम्बिनेशन है, डबल डिस्प्लेसमेंट भी नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पर, option C is the correct option. देखते हैं question number eight, which of the given options correctly represents the parent acid and base of the calcium carbonate. देखो ये parent acid and parent base, ये आपने एनसीईआरटी की एक्टिविटी है, मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है इस पर कंप्लीट, मैंने कई एसिड बेसिस से बना करके दिखाया सॉल्ट जो बनता है तो किस तरह हम पहचानते हैं कि किस एसिड से बना है और किस बेस से बना है। तो बहुत सिंपल है, आपसे पूछा है कैल्शियम कार्बोनेट, तो सबसे पहले तो आप लिख लो कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पर, ठीक है। अब कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कहाँ से आया है, कैल्शियम आता है इसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से। हाइड्रोक्साइड क्या है, बेस है, तो ये तो इसका हो गया पेरेंट बेस। सी ओ थ्री कहाँ से आया है, कार्बोनिक एसिड से आया है। ये क्या हो गया इसका, ये पेरेंट एसिड हो गया, सिंपल कैल्शियम कार्बोनेट बना है, ठीक है। ये इसकी रिएक्शन होती है, वाटर बनता है साथ में, acid plus base, salt plus water. तो यानी इसका कैल्शियम कार्बोनेट का पेरेंट बेस हो गया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, पेरेंट एसिड हो गया कार्बोनिक एसिड। देख लेते हैं options. Option A parent acid H C L है, parent base N O H wrong. Option B H two C O three C A O H whole twice, ये हमने निकाल लिया है। Option B is the correct option here. C में फॉस्फोरिक एसिड दिया है, रॉन्ग है। सल्फ्यूरिक एसिड दिया है, ये भी रॉन्ग है, और कैल्शियम सल्फेट भी रॉन्ग है। तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाता है, हो गया हमारा option B correct, very good.
Question 9, how will you protect yourself from the heat generated while diluting a concentrated acid? जब आप कंसंट्रेटेड पूछे आपसे कि आप अपने को किस तरह प्रोटेक्ट करोगे, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि जब आप कंसंट्रेटेड एसिड को डाइल्यूट करते हो तो बहुत ज़्यादा हीट इवॉल्व होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, कई बार बर्न हो जाता है। तो कैसे बर्न होने से हम बच सकते हैं, कैसे उस चीज़ को हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं अपने आप को हीट से जो इवॉल्व हो रही है वहाँ पर। तो याद होगा जब मैंने ये तुम्हें समझाया था वीडियो में भी कि आपने यदि एक बीकर लिया है और उस बीकर में आपने क्या किया है, ये एसिड है, एसिड को आपको डाइल्यूट करना है, तो आप क्या लोगे बीकर में, एसिड लोगे वाटर लोगे? जल्दी बोलो जल्दी बोलो। यस, वाटर लोगे आप, ठीक है। और इसमें एसिड कैसे डालोगे आप? आप एक ड्रॉपर की मदद से डालोगे, ठीक है, ड्रॉप वाइज आप एसिड डालोगे, ठीक है, विद अ ड्रॉपर, राइट। और यहाँ पर आप क्या करोगे, एक रॉड से इसको स्टिर भी करते जाओगे, जिससे कि जो ये आपकी क्या है, ग्लास रॉड है, जिससे आपकी जो आपका एसिड है वो इसमें जैसे जैसे डिसॉल्व होता जाएगा और जो हीट इवॉल्व हो रही है इस रिएक्शन में, क्योंकि ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो जो हीट इवॉल्व हो रही है वो क्या होगा, वो वहीं पर बैलेंस होती जाएगी और आप जलने से बचे रहोगे, जल नहीं पाओगे। तो देख लेते हैं यहाँ पर अब ऑप्शन क्या क्या है। Option A, by adding acid to water with constant stirring, तो हमने यही किया, हमने एसिड को वाटर में ऐड किया है with constant stirring with glass rod, तो भाई ये तो ऑप्शन हमारा सही हो गया, A option. Option B, by adding water to acid, नहीं, ये बहुत ही खतरनाक वाला मामला है। By adding water to acid followed by base, ये भी नहीं है। By adding base to acid with constant stirring, ये भी नहीं है। तो ऑप्शन कौन सा हमारा करेक्ट हो जाता है answer, option A is the correct answer. Question 10, why is it important to balance a skeletal chemical equation? First chapter में पढ़ रखा है आपने कि skeletal chemical equation, skeletal chemical equation कौन सी होती है भाई, जो बैलेंस नहीं होती है, तो उसको बैलेंस करना क्यों ज़रूरी है? तो हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था जो नाइन्थ क्लास में mass of law of conservation of mass, उसी को फॉलो किया गया था यहाँ पर बैलेंसिंग के लिए, कि चूँकि उस लॉ को, लॉ क्या है, कंजर्वेशन ऑफ मास की, मास कभी भी रिएक्शन का before the reaction after the reaction ना डिस्ट्रॉय होगा ना ही क्रिएट होगा, तो इसीलिए हम उसको बैलेंस करते हैं केमिकल रिएक्शन को। तो देख लेते हैं ऑप्शन क्या है, to verify law of conservation of energy wrong है, to verify the law of constant proportion ये भी रॉन्ग है, C option to verify the law of conservation of mass, yes it is correct, to verify the law of conservation of momentum ये भी रॉन्ग है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पर, answer is option C. Question 11, carefully study the diagram of human respiratory system with levels A, B, C and D.
Select the option which gives correct identification and main function और कैरेक्टरिस्टिक। देखो यहाँ पर ये जो लेवलिंग दी आपको वन टू थ्री फोर, ये बताना है क्या है पार्ट और क्या लेवलिंग है। नीचे इसके ऑप्शंस दे रखे हैं, उससे मैच करना है। ऑप्शन ए दिया है आपका फर्स्ट ट्रैकिया, तो ये ठीक है, ये ट्रैकिया है, करेक्ट हो गया। सेकंड ऑप्शन दिया है बी, दैट इज़ रिब्स, यहाँ पर ये रिब्स होती हैं हमारे, ये भी करेक्ट हो गया है। सी दिया है एल्वियोलाई, दिख रहा है आपको, ये बैलून लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, एल्वियोलाई हो गए, ठीक है। जो एल्वियोलाई होते हैं ब्रोंक्यूल के आगे एल्वियोलाई होते हैं, जो कि बैलून लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। फिर ये फोर्थ है आपका डायाफ्राम, ये भी करेक्ट है डायाफ्राम, ठीक है ना। अब पूछा है इनके फंक्शंस, क्या ये फंक्शन सही है या आपको मैच करने हैं। It is supported by bony rings, ठीक है, सपोर्ट करता है फॉर कंडक्टिंग इंस्पायर्ड एयर, नहीं ये रॉन्ग है। ये सपोर्ट करता है, क्यों करता है मुझे आप कमेंट बॉक्स में करके बताओ। तब तक मैं आपको दो मिनट का टाइम देती हूँ, मैं और आगे बढ़ती हूँ। Ribs when we breathe out ribs are lifted, नहीं, जब हम बाहर देखो, आप अपने को अभी ब्रीथ इन करो, आप देखो कि रिब्स लिफ्ट अप हो रही हैं, और डाउन जब आप ब्रीथ आउट करोगे इट लिफ्ट्स इनवर्ट्स, इनवर्ट जाती हैं, ठीक है। मतलब उस समय क्या होगा, वॉल्यूम लंग्स का कम होता है तो रिब्स अंदर जाती हैं, सिंपल सी बात है। तो ये आपका रॉन्ग हो जाता है, जब आप ब्रीथ आउट करते हो तो रिब्स लिफ्ट, लिफ्ट नहीं करेंगे, अंदर जाएंगी। Alveoli thin walled sac like structure for exchange of gases, ये सही है क्योंकि यहाँ पर ही गैसेस एक्सचेंज होता है, तो आपका सी ऑप्शन तो यहाँ पर करेक्ट है। ऑप्शन फोर क्या है आपका diaphragm, it is pulled up when we breathe in, तो पुल्ड अप होता है जब ब्रीद आउट करते हैं, जब ब्रीद इन करते हैं तो वो फ्लैटन होता है, रिब्स लिफ्टेड होती हैं जब हम ब्रीद इन करते हैं, और जो आपका डायफ्राम है वो फ्लैटन होता है क्योंकि इसका जो चेस्ट का जो वॉल्यूम है वो बढ़ता है उससे, और हम ज़्यादा एयर ब्रीद इन कर पाते हैं। तो हमारा यहाँ पर कौन सा आंसर करेक्ट हो जाता है, आंसर हमारा option C is the correct option. Question twelve पूछा, identify the option that indicates the correct enzyme that is secreted in location A B C. देखो तीन लोकेशन दिए हैं, ए बी और सी, तीनों में आपको बताना है कि कौन से एंजाइम यहाँ पर सिक्रीट हो रहा है। ये यहाँ पर आपके ऑप्शंस इस तरह से दिए हुए हैं। तो पहले तो लोकेशन देख लो क्या है। जो फर्स्ट है वो क्या है आपका माउथ हो गया, यहाँ पर क्लियर हो गया। ये हो गया आपका स्टमक, ये भी क्लियर है। और यहाँ पर ये जो दिया है ये थोड़ा सा इनका आगे बढ़ गया लाइन, ये कायदे में ये दिखाना चाह रहे हैं आपका पैंक्रियाज, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन तो इन्होंने शो नहीं किए यहाँ पर ये।
तो पैंक्रियास शो कर रहे हैं एक तरह से ये, ठीक है। अब देखो यहाँ पर माउथ में हमें पता है क्या होता है, सलाइवरी अमाइलेज होता है, जो कि सलाइवरी ग्लैंड्स जो है वो सिक्रीट करती हैं, सलाइवरी अमाइलेज, करेक्ट हो गया। स्टमक में गैस्ट्रिक जूसेस होते हैं, एच सी एल होता है, पेप्सिन होता है, म्यूकस होता है। तो यहाँ पर जो एंजाइम हुआ वो क्या है आपका, पेप्सिन है। पैंक्रियाज में पैंक्रिएटिक जूसेस होते हैं जिसमें कि अमाइलेज होता है, यहाँ पर अमाइलेज होता है, लाइपेज होता है और ट्रिप्सिन होता है, ठीक है ना। अब देख लेते हैं कौन से एंजाइम की बात चल रही है यहाँ पर। ऑप्शन ए है लाइपेज, ट्रिप्सिन, पेप्सिन। तो भाई ए आपका लाइपेज नहीं है। माउथ में क्या है आपका फर्स्ट ऑप्शन, देखो फर्स्ट ये एमाइलेज है, तो ये आपका रॉन्ग है यहाँ पर, ए आपका रॉन्ग हो जाता है। बी फर्स्ट एमाइलेज करेक्ट हो गया, टू पेप्सिन ये भी करेक्ट है, थ्री ट्रिप्सिन ये भी करेक्ट है। अब ये तो आपको ध्यान होगा ना, अमाइलेज क्या करता है, स्टार्च को मॉल्टोज में चेंज करता है। पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन्स को पेप्टोन्स में चेंज करता है। ट्रिप्सिन क्या करता है, पेप्टोन्स को पेप्टाइड्स में चेंज करता है। तो हमारा बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। ऑप्शन सी में लिखा है फर्स्ट ट्रिप्सिन, ये ट्रिप्सिन रॉन्ग हो गया यहाँ पर, एमाइलेज है। डी में भी परमेज लिखा है फर्स्ट ऑप्शन, तो फर्स्ट पढ़ के ही पता चल रहा है गलत है, तो हम आगे नहीं पढ़ रहे हैं इसको, ठीक हो गया। तो हमारा बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर है, answer is B option. Clear, समझ में आ रहा है ना? तो बहुत ध्यान से इस तरह से करना है। Thirteen question, opening and closing of stomatal pore depends on. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मैंने जब पढ़ा रही थी तब भी आपको बताया था, वीडियो आप देख लेना कि ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस चीज़ पर डिपेंड करता है। तो भाई ये हमें ध्यान है कि जो स्टोमेटल पोर होता है वो कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर होता है, आपको याद होगा, ये इसकी गार्ड सेल्स होती हैं, जो स्टोमेटा होता है उसमें ये गार्ड सेल्स होती हैं। तो जब इन गार्ड सेल्स में पानी भरा होता है उस समय ये ओपन होते हैं। ये किसकी फिगर है, ये ओपन स्टोमेटा है। और जब ये गार्ड सेल्स जो हैं वो श्रिंक हो जाती हैं, कुछ इस तरह से कुछ स्ट्रक्चर हो जाता है इनका, तो इसको क्या कहते हैं हम, क्लोज स्टोमेटा, कुछ इस तरह से ये। तो ये क्या आपका क्लोज स्टोमेटा हो गया। मीन्स किस पे डिपेंड कर रहा है, मैंने कहा गार्ड सेल्स स्वेल हो रही हैं, ठीक है ना। यहाँ पर क्या है आपकी गार्ड सेल्स स्वेल, और यहाँ पर क्या है, श्रिंक हो रही हैं। तो स्वेल और श्रिंक कब होता है, जब हमारी गार्ड सेल्स में पानी होगा। It depends on water content. जब पानी होगा तो स्वेल होंगी, पानी निकल जाएगा तो श्रिंक होंगी। तो यानी हमारा जो गार्ड स्टोमेटल पोर है वो किस पे डिपेंड करता है, water content in guard cell. तो आंसर हमें मिल गया है, अब देख लेते हैं ऑप्शंस। ऑप्शन ए है एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर, नहीं। B oxygen concentration around stomata, ये भी नहीं है। Carbon dioxide concentration around stomata, ये भी नहीं है। D option water content in the guard cells, yes यही मैंने आपको अभी बताया, आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से, और ये आपको आता भी होगा, याद होगा आपको। और वीडियो में आप देखना जाकर के ज़्यादातर इस क्वेश्चंस मैंने आपको बता रखे हैं इंपॉर्टेंट, और वो आपको पेपर में देखने को मिल रहे होंगे।
तो आंसर में आप क्या है आपका ऑप्शन डी। क्वेश्चन 14 है, the figure given below shows a schematic plan of blood circulation in humans with levels 1 to 4, 1 2 3 4 level दिए। Identify the correct level with its function. देखो सबसे पहले आपको ये लेवलिंग देखनी है, और याद होगा आपको ये भी मैंने आपको वीडियो में बता रखा है कि बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, तो वो आ चुका है आपके सैम्पल पेपर में, होपफुली एग्जाम में भी आ सकता है। तो ये आपका क्या है, फर्स्ट लेवल है पल्मोनरी वेन। याद आ रहा है आपको, लंग से कहाँ पर आ रहा है, ब्लड के फर्स्ट चैम्बर में, फर्स्ट लेफ्ट चैम्बर में, अपर चैम्बर में, जो कि है लेफ्ट एट्रियम। ये क्या आपका लेफ्ट एट्रियम हो गया, ये हो गया आपका left ventricle, this is the right atrium and this is the right ventricle. ठीक है, अब हम देखते हैं फर्स्ट वाला क्या है, पल्मोनरी वेन। ये क्या आपका पल्मोनरी वेन, तो पल्मोनरी वेन फर्स्ट हो गया। सेकंड आपका है ये पल और एओर्टा। ये आपका एओर्टा कहाँ से ला रहा है, देखो ये आपका लेकर आ रहा है यहाँ से, वेंट्रिकल से, लेफ्ट वेंट्रिकल से कहाँ ला रहा है, बॉडी टिश्यूज में ला रहा है। क्लियर। थर्ड है आपका, ये आपको दिख रहा होगा, ये आपका वेंट्रिकल से, राइट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ ले जा रहा है, लंग्स में ले जा रहा है। This is pulmonary artery, pulmonary artery. And the fourth one is, ये यहाँ पर देखो ऊपर जा रहा है एट्रियम में, कहाँ से, बॉडी टिश्यू से लेके जा रहा है ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो ये फोर्थ ऑप्शन क्या हमारा, वेना केवा। ये हमारा हो गया कंप्लीट लेवलिंग। अब इनके फंक्शंस, पल्मोनरी वन वेन क्या करता है, देखो लंग से it carries blood from lungs, from lungs to heart. Heart के कौन से चैम्बर में लाता है, लेफ्ट एट्रियम में। ठीक है, जो एओर्टा का फंक्शन है वो क्या है, it carries blood from heart to body tissue या बॉडी पार्ट, यही है इसका फंक्शन। ठीक है, यहाँ से वेंट्रिकल से ब्लड लेकर गया, बॉडी पार्ट्स में ले गया। अब पल्मोनरी आर्टरी जो थर्ड है, इसका फंक्शन देख लेते हैं। इसका फंक्शन होता है जो वेंट्रिकल में ब्लड है, क्योंकि जो राइट एट्रियम से इम्प्योर ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ जाता है, राइट वेंट्रिकल में जाता है। तो वेंट्रिकल से, राइट वेंट्रिकल से, यानी कि हार्ट से ब्लड कहाँ ले जा रहा है, लंग से। तो carries blood from heart to lungs. ठीक है, और जो लास्ट है वेना केवा, ये देखो बॉडी पार्ट से हार्ट में लेके जा रहा है, तो फ्रॉम बॉडी पार्ट्स टू कहाँ ले जा रहा है, हार्ट।
तो ये आपने इसके फंक्शंस देख लिए। अब इनके ऑप्शन देखते हैं क्या दिए हुए हैं। देखो फर्स्ट ऑप्शन, एक बार फिर से इसको पहले चेक कर लो बजाय ऑप्शन देखने के। Pulmonary vein carry oxygenated blood, यहाँ पर ये भी लिख लो ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है ना, oxygenated blood from lungs to heart. Aorta carry oxygenated blood from heart to body parts. Pulmonary carry impure blood यानी कि deoxygenated blood from heart to lungs. Vena cava bring deoxygenated blood from body parts to heart. अब देखते हैं पल्मोनरी वेन लिखा है टेक्स इम्प्योर ब्लड, हमने क्या कहा टेक्स प्योर ब्लड, तो ये तो रॉन्ग हो गया आपका first option. Pulmonary artery takes blood from lungs to heart, कहाँ से, from heart to lungs, not from lungs to heart, ये भी रॉन्ग हो गया second option. Third option aorta takes blood from heart to body parts, from heart to body parts, तो ये तो करेक्ट है। Fourth option vena cava takes blood from body parts to right auricle, body parts to right auricle, body parts to heart में राइट एट्रियम या राइट ऑरिकल में ले जा रहा है, ये भी सही है। अब देखो यहाँ पर इस पेपर में ये आपका एक रॉन्ग चीज़ है, क्या है रॉन्ग है कि यहाँ पर दो ऑप्शन करेक्ट दे दिए इन्होंने, और ऑप्शन डी जो है वो आपका मेंशन किया हुआ है मार्किंग स्कीम में करेक्ट है, जबकि ऑप्शन सी भी आपका करेक्ट है। तो यदि ऐसी कोई चीज़ हो तो आप देख लेना, दोनों ऑप्शन जो करेक्ट दिख रहे हैं आपको, आपको लग रहा है दोनों करेक्ट हैं तो आप दोनों पे कर देना, जिससे कि अपने आप CBSE उसको देखेगा। यदि होती नहीं है मिस्टेक, बाई चांस ऐसा है कि ऐसा मिस्टेक निकल रही है इसमें, जनरली होती नहीं है, एक्सपर्ट्स बैठते हैं, लेकिन फिर भी कभी कभार कोई चीज़ ऐसी हो सकती है। क्लियर? तो आगे ध्यान रखना, इसमें क्लियर कट आपके दोनों ऑप्शन करेक्ट आपको दिख रहे हैं। Aorta takes blood from heart to body parts, yes, from heart to body parts. Vena cava takes blood from body parts to right auricle, yes, from body parts to right auricle. तो दोनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं। Question 15, identify the phase of the circulation which is represented in the diagram of heart given below. ठीक है, हार्ट में सर्कुलेशन का फेज दिखाया जा रहा है, वो आपको आइडेंटिफाई करना है। Arrows indicate contraction of chambers shown. Arrows contraction show कर रहे हैं चैम्बर्स में, दोनों एरोज जो आपके डाउन के चैम्बर्स हैं उसको शो कर रहे हैं। आपको याद होगा इधर लेफ्ट एट्रियम होता है सपोज, तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में, और इसी तरह से इधर राइट एट्रियम होता है, ये कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड जाता है राइट वेंट्रिकल में। यहाँ पर ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, यहाँ पर ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, याद है ये सब। यहाँ पर ये कैसे होता है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये लंग्स से ब्लड आता है, दिस इज लंग्स, ठीक है, पल्मोनरी वेन के थ्रू। और फिर ये यहाँ पर जब रिलैक्स किया हुआ है, यहाँ पर आया, ये कॉन्ट्रैक्ट किया तो लेफ्ट वेंट्रिकल में गया। फिर लेफ्ट वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड क्या होता है, एओर्टा के थ्रू, यहाँ पर क्या है, एओर्टा के थ्रू किस में आता है, बॉडी पार्ट्स में आता है। क्लियर हो गया, वेरी गुड। अब यहाँ से बॉडी पार्ट से क्या होता है, ये ब्लड कहाँ पर आता है, ये ब्लड आता है बॉडी पार्ट से राइट एट्रियम में।
राइट एट्रियम में आया, राइट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट किया, राइट वेंट्रिकल में गया, राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया तो ब्लड कहाँ पर आता है आपका, लंग्स में जाता है, ठीक है। ये लंग्स में जो ब्लड जा रहा है वो किसके थ्रू जाता है, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू जाता है। तो ये तो आपका फ्लो चार्ट मैंने एक बार फिर से आपको थोड़ा सा रफली एक स्केच दिखा दिया है। तो यहाँ पर हमें दो चीज़ें पूछी हैं, ये मैं हाईलाइट करती हूँ। यहाँ पर एक तो ये पूछा लेफ्ट एंड वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल, ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो कहाँ जा रहा है। देखो लेफ्ट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट किया तो बॉडी पार्ट्स में आया, राइट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट किया तो हार्ट से लंग्स में आया। ये हमें दिख रहा है यहाँ पर, ये दो एरो दिख रहे हैं, ठीक है। अब ये देख लेते हैं option. Option one is blood transfer to the right ventricle and left ventricle simultaneously, तो ये आपका रॉन्ग हो जाता है ऑप्शन। सेकेंड ऑप्शन है blood is transfer to the lungs for oxygenation and is pumped to the various organ simultaneously, ये सही है। देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ से ब्लड गया आपका, देख रहे हो ना, यहाँ से ब्लड गया प्योरिफिकेशन के लिए, यहाँ से बॉडी पार्ट में आया, यही दिखाया, यहाँ से ब्लड गया प्योरिफिकेशन के लिए, यहाँ से बॉडी पार्ट्स में आ रहा है ये एओर्टा के थ्रू। तो B option is the correct option. C option blood transfer to the right auricle and left auricle simultaneously, ये भी रॉन्ग है। Blood is receive from lungs after oxygenation, ये भी रॉन्ग है। And is receive from various organs of the body, क्योंकि ये कब होता है, जब ऑरिकल में आ रहा होता है, ठीक है। यहाँ पर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं और ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। तो आंसर क्या है आपका, option B is the correct option here. Clear हो गया सही से, very good. Question number 16, observe the diagram of the human digestive system. यहाँ पर आपको ये ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम दिखाया हुआ है। ये आपको दिख रहा होगा, ये माउथ हो गया, बकल कैविटी हो गया, ठीक है। ये सेकंड हो गया आपका लिवर, ये हो गया आपका माउथ फर्स्ट वन, सेकंड हो गया आपका लिवर, थर्ड हो गया आपका ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, फोर्थ भी आपका स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है। अब देखते हैं इसके क्या पूछा है आपसे। पूछा है match the labelling refer to column one and correlate with the function in it. Means first क्या हो गया आपका माउथ हो गया, सेकंड क्या हो गया आपका लिवर हो गया, थर्ड क्या हो गया आपका स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया, फोर्थ भी आपका स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया। अब इसको हम मैच कर लेते हैं। फर्स्ट क्या है आपका, जो आपका माउथ है, माउथ क्या है, the length of this depends on food, no ये नहीं है। B option initial phase of starch digestion, yes ये करेक्ट है। तो जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है वो क्या है यहाँ पर, ये आपका यहाँ पर बी आ जाता है, ठीक है। सेकंड हो गया लिवर, लिवर में आप क्या कर सकते हो, फिर थर्ड पढ़ते हैं ऑप्शन क्या है, increases the efficiency of lipase enzyme action.
तो लिवर इनिशियल सेकंड ऑप्शन तो हमारा फर्स्ट माउथ हो गया। A the length of the this depends on food, ये नहीं है liver. Increases the efficiency of lipase enzyme, तो लिवर जो है वो क्या करता है, सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट बैठ रहा है आपका, इंक्रीजेज द एफिशिएंसी ऑफ, क्योंकि यहाँ से बाइल जूस निकलता है लिवर से और उससे आपका जो है वो लाइपेज एंजाइम अच्छे से वर्क करता है, फैट का ब्रोकन डाउन होता है, फैट इमल्सिफाइज होते हैं। फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, अब दोनों ऑप्शन बचे स्मॉल इंटेस्टाइन के। एक ऑप्शन है the length of this depends on food the organism eat and the fourth one is this is the site of complete digestion. Yes, ये करेक्ट है आपका। तो जो आपका यहाँ पर थर्ड ऑप्शन में लिख सकते हो आप ये डी, और फोर्थ ऑप्शन हो गया आपका A the length of its, क्योंकि आपको पता है जो कार्निवोर्स होते हैं उनकी स्मॉल इंटेस्टाइन का साइज छोटा होता है than that of the herbivores. तो देख लेते हैं हमारा क्या आ रहा है। फर्स्ट में आ रहा है हमारा बी, फर्स्ट में आ रहा है हमारा बी, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन तो हमारा रॉन्ग है, इस ए ऑप्शन तो रॉन्ग हो गया। बी ऑप्शन में बी आ रहा है, यहाँ भी बी आ रहा है, बी और सी में देख लेते हैं। सेकेंड ऑप्शन ऑप्शन हमारा आ रहा है सी, तो बी में हमारा सेकेंड ऑप्शन सी आ रहा है, थर्ड ऑप्शन डी आ रहा है एंड फोर्थ ए। तो मेरा बी करेक्ट आता है, सी भी रॉन्ग हो जाता है क्योंकि सी में सेकंड दे दिया आपका डी, जो कि लिवर का फंक्शन नहीं है, लिवर में डाइजेशन नहीं होता है, तो ये रॉन्ग हो जाता है आपका। फिर यहाँ पर सेकंड ए लिवर की लेंथ डिपेंड नहीं करती है, तो ये भी रॉन्ग हो जाता है। फर्स्ट भी इसका डी दे दिया है कि साइट माउथ साइट नहीं है, तो यहाँ दोनों रॉन्ग हो जाते हैं। तो क्या ऑप्शन आपका करेक्ट आ रहा है भाई? Option B is the correct option है। अब seventeenth question, which of the following mirror is used by dentist to examine a small cavity in a patient's teeth. देखो जब डेंटिस्ट पेशेंट का टीथ को ऑब्जर्व करते हैं, वैसे तो तुम्हें याद आ जाना चाहिए, यहाँ पर मैंने आपको बता रखा है कॉन्केव मिरर यूज़ किया जाता है। अब क्यों किया जाता है कॉन्केव मिरर, वो भी एक बार फिर से समझ लो, क्योंकि डेंटिस्ट को क्या करना होता है, एग्जामिन करना होता है, मीन्स उसको टीथ का जो पार्ट टेस्ट करना है, एग्जामिन करना है, वो उसको थोड़ा इनलार्ज दिखे, राइट। और बहुत पास से भी देखना पड़ता है। आप देखते होंगे कि पेशेंट को जब उस पर लिटाते हैं, जो उसकी टेबल होती है, तो डेंटिस्ट बिल्कुल ही नज़दीक जा कर के देख पाते हैं। तो जो लेंस यूज़ करा है या मिरर यूज़ करा, वो कौन सा मिरर यहाँ पर यूज़ किया है, मिरर कॉन्केव मिरर किया है, क्योंकि कॉन्केव मिरर एक ऐसा मिरर है जिसमें जब आप ऑब्जेक्ट को फोकस और पोल के बीच में रखते हैं तभी वो कंडीशन आती है कि आप स्ट्रेट देख पाएँ, मीन्स इरेक्ट इमेज देख पाएँ, क्योंकि डेंटिस्ट को इरेक्ट इमेज चाहिए होती है, ठीक है। तो ये पहली रे जाती है लाइक दिस इसमें, और दूसरी रे सपोज ये गई, तो जो इसकी इमेज बनती है वो कहाँ बनती है, आपकी बैक साइड बनती है और एनलार्ज बनती है। तो यही पोजीशन जो है डेंटिस्ट को चाहिए होती है कि जो भी पार्ट एग्जामिन कर रहा है टीथ का, वो उसको एनलार्ज दिखे। तो इस मिरर की इस प्रॉपर्टी की वजह से कि जब फोकस और पोल के बीच में ऑब्जेक्ट है तो इमेज एनलार्ज दिखेगी, इरेक्ट अपराइट दिखेगी, इसी की वजह से डेंटिस्ट यूज़ करते हैं कॉनकेव मिरर को। तो रीज़न तो मैंने बता दिया आपको, यहाँ पर आपको सिर्फ आइडेंटिफाई करना था। तो यहाँ कॉन्वेक्स मिरर नहीं है, प्लेन मिरर भी नहीं है। कॉन्वेक्स क्यों नहीं है? क्योंकि डिमिनिश्ड इमेज देगा। प्लेन क्यों नहीं है? क्योंकि इक्वल साइज इमेज देता है। एन स्फेरिकल मिरर इसलिए नहीं है क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर इसमें इंक्लूडेड नहीं है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाता है। तो आंसर क्या है आपका? Option C. Question 18, which diagram shows image formation of an object on a screen by a converging lens. अब देखो कन्वर्जिंग लेंस के इमेज फॉर्मेशन दिखाई हैं। पहले तो ये समझने की कोशिश करो क्या दिखा रखा है। देखो यहाँ पर दिखाया है कि जो रे आ रही है ऑब्जेक्ट से वो ये डिस्टेंस दिखा है टू एफ, तो ये यहाँ पर बैंड हुई है टू एफ पर, तो ये तो भाई गलत है क्योंकि जो पैरेलल रे जाती है वो फोकस से होकर जाती है, तो इसमें हमें ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, ये यहीं पर गलत हो जाता है, रॉन्ग हो जाता है। सेकंड में भी सेम सिचुएशन दिखा दी है कि पैरेलल रे यहाँ से गई और ये फोकस की जगह टू एफ, ये टू एफ दिखा है ना, तो this is two F of this lens, ये भी आपका रॉन्ग हो जाता है। थर्ड क्या है आपका, यहाँ पर ऑब्जेक्ट से पैरेलल रे गई है, फोकस से होकर के जा रही है, ठीक हो गया। फिर सेकंड रे ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जा रही है और ठीक हो गया, ये करेक्ट है आपका। वैसे भी आप इसमें ये भी देख लो, आप जब यहाँ पर ये ऑप्टिकल सेंटर से होकर जा रही है तो ये सीधी जानी चाहिए थी, एक कर्व जा रही है। और इसी तरह से इसकी भी जो दूसरी रे है वो पैरेलल जानी चाहिए थी, जो कि पैरेलल नहीं है, तो दोनों ही रेज जो है वो गड़बड़ है ए और बी में। सी में दोनों रेज करेक्ट हैं, तो ये ऑप्शन हमारा करेक्ट बन जाता है। इसी तरह से हमारा डी भी गलत है क्योंकि ये यदि फोकस से होकर आ रही है तो ये पैरेलल जानी चाहिए थी सेकेंड रे, जो कि नहीं जा रही है, तो ये भी हमारा रॉन्ग हो जाता है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था भाई, option C is the correct answer. Clear, good. तो ध्यान से इस तरह से डायग्राम वाले क्वेश्चन में एकदम से ध्यान देना है कि किस चीज़ से हम एलिमिनेट करेंगे कि कौन सा हमारा रॉन्ग है और कैसे हम चूज़ करेंगे कि कौन सा हमारा राइट है। Question number 19, which of the following can make a parallel beam of light when light from a point source is incident on it? जब हमें पूछा गया है कि कब हमें पैरेलल बीम मिलती है लाइट की, जब पॉइंट सोर्स कहाँ पर है हमारा, आ, किसी पॉइंट सोर्स से लाइट इंसिडेंट हो रही है मिरर के ऊपर या लेंस के ऊपर, तो हमें दो केस पता है इसमें। देखो यदि मैं कॉन्वेक्स लेंस की बात करती हूँ तो ये मेरा कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, ये हमारा इस तरह से बन जाता है प्रिंसिपल एक्सिस, ये इसका ऑप्टिकल सेंटर हो गया, ये सपोज इसका फोकस है, ठीक है। तो यदि इस पॉइंट सोर्स से लाइट जाएगी तो कहाँ जाती है ये, ध्यान आ गया, यस पैरेलल जाती है इस तरह से। तो हमें पैरेलल बीम कॉन्वेक्स लेंस के केस में मिलती है जब पॉइंट सोर्स हमारा हो, यानी कोई भी ऑब्जेक्ट हमारा फोकस पर रखा है तो हमें पैरेलल बीम मिलेगी in case of convex lens.
और इसी तरह से कॉनकेव मिरर का केस भी यदि हम देखते हैं तो कॉनकेव मिरर के केस में भी क्या होता है, सेम होता है। ये यदि आपका फोकस है, मान लो ये फोकस है, ये पोल है, ठीक है, तो ये यहाँ से लाइट गई, इंसिडेंट रे गई और ये पैरेलल लौटती है, याद आ रहा है आपको? यस, वेरी गुड। इसी तरह से यहाँ से ही गई और ये भी पैरेलल लौटी, तो आंसर आपका आ जाता है, ये क्लियर आंसर आ गया है। ये कॉनकेव मिरर है, तो हम देख लेते हैं हमारे पास कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स लेंस, ये दो हैं जिसमें हमें पैरेलल बीम ऑफ लाइट मिलती है। First option concave mirror as well as convex lens, yes यही हमने निकाला है, तो हमारा ए ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। B convex mirror concave lens wrong है, two plane mirrors concave mirror as well as concave lens, तो हमारा आंसर यहाँ पर आ जाता है option A is the correct answer. Question 20, consider these indices of refraction. Refractive index दिए हुए हैं, ग्लास का दिया है 1.52, एयर का दिया है 1.003 एंड वाटर का दिया है 1.333। ठीक है, तीन इंडिसेस हमें दिए हैं। अब हमें ये पता है कि जो म्यू होता है, म्यू यानी कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो क्या होता है, speed of light in vacuum upon speed of light in medium, यही होता है, राइट। तो यानी कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, हमने क्या देखा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ये रेसिप्रोकल है, मींस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होगा, स्पीड ऑफ लाइट कम होगी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा, स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा होगी, वाइस वर्सा होगा। तो based on the refractive indexes of three materials arrange the speed of light through them in decreasing order. तो हमें पता है यदि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका सबसे ज़्यादा कम है, देखो यहाँ पर 1.52 है, 1.003 है, 1.33, तो एयर का सबसे कम है, एयर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो सबसे कम है, फिर वाटर का है और उसके बाद है आपका ग्लास का। ये है आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात यदि मैं कर रही हूँ, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ठीक है, दिस इज म्यू। और यदि मैं स्पीड ऑफ लाइट देखूँ तो वो उल्टा हो जाएगा। स्पीड ऑफ लाइट की बात करूँगी तो क्या हो जाएगा, ये स्पीड ऑफ लाइट ये क्या होगा, एयर में सबसे ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि उल्टा होना है यहाँ पर, वाइस वर्सा होता है। यदि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम है तो स्पीड ऑफ लाइट सबसे ज़्यादा होगी, फिर वाटर का हो जाएगा और फिर गिलास का हो जाएगा। हम यही सीक्वेंस देख लेते हैं अपने ऑप्शंस में। The speed of light in water, ये रॉन्ग हो गया आपका first option. Second option the speed of light in glass, ये भी रॉन्ग है। Third option the speed of light in air, yes ये सही लग रहा है। The speed of light in water भी सही है, the speed of light in glass, तो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आ जाता है। डी ऑप्शन भी हमारा रॉन्ग है क्योंकि ग्लास सबसे पहले दिया हुआ है। तो हमारा आंसर क्या आ गया यहाँ पर, option C is the correct answer. Very good, समझ में आ गया अच्छे से। ध्यान रखना यदि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है तो स्पीड ऑफ लाइट हमेशा कम होगी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है तो स्पीड ऑफ लाइट हमेशा ज़्यादा होगी।
Question 21, if a beam of red light and a beam of violet light are incident at the same angle of the inclined surface of a prism from air medium and produce angles of refraction R and V, means red light का and violet light का respectively, which of the following is correct? देखो जब हमारा ये प्रिज्म होता है, सपोज ये प्रिज्म है, ठीक है, और यहाँ से ये लाइट जा रही है, ये इंसिडेंट लाइट आई, तो ये क्या होता है, रिफ्रैक्शन होता है। यहाँ पर ये इस तरह से करके ये लाइट जो है वो, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, ये रेड होता है, यहाँ पर ये ब्लू वायलेट रीजन होता है, यानी कि जो डेविएट होती है most that is the violet, violet deviate the most, तो वायलेट का रिफ्रैक्टिव रिफ्रैक्शन एंगल ज़्यादा बनेगा और इसका रिफ्रैक्शन एंगल कम बनेगा। तो यहाँ पर क्या होगा, R is less than V, क्योंकि जो रिफ्रैक्शन का एंगल बनेगा वो आर का कम बनेगा, रेड लाइट का कम बनेगा। ये रेड लाइट है, ये वायलेट लाइट है, ठीक है, तो रेड लाइट कम डेविएट होती है, वायलेट बहुत ज़्यादा डेविएट होती है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर का होगा, रेड लाइट का होगा, क्योंकि ये लेस डेविएट करती है तो इसका लेस होगा, और जो रिफ्रैक्शन एंगल होगा वायलेट का, क्योंकि ये ज़्यादा डेविएट करती है, इसका ज़्यादा होगा। तो देख लेते हैं option, R is equal to V wrong है, R is greater than V भी रॉन्ग है, R is equal to one by V is wrong, D option R is less than V is correct. तो हमारा आंसर आ जाता है यहाँ पर option D is the correct answer. Question 22, examine the above figure and state which of the following option is correct. One small box is figure, uh, in the figure is equal to 1 centimeter. देखो ये एक फिगर दी है और आपको कुछ ऑप्शन पूछे गए हैं, और ये जो डिस्टेंस दी है ये 1 सेंटीमीटर की है, ये जो स्क्वायर दिए हैं ये आपके ये वन वन सेंटीमीटर के हैं। क्लियर? अब देखते हैं क्या है। The mirror has a focal length, option 1 कहता है the mirror has a focal length of minus six centimetre and will produce an image of magnification one plus one. ठीक है, अब यहाँ पर देखो ये 1 सेंटीमीटर दिया हुआ है, दिस इज 1 सेंटीमीटर, और ये मिरर के लेफ्ट साइड है तो फोकल लेंथ माइनस में आएगी, ये क्लियर हो गया। तो यानी हमारी फोकल लेंथ माइनस में होनी चाहिए। कितनी है माइनस में? देखो 1 2 एंड 3, 3 सेंटीमीटर है तो माइनस थ्री होनी चाहिए फोकल लेंथ। यस, यहाँ पर ये थोड़ा सा क्लियर दिख रहा है, माइनस थ्री सही है, minus three focal length and will produce an image of magnification minus three. इसको देख लेते हैं। देखो यदि मेरा ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, सी पर है, ये यानी कि कहाँ पर हुआ, बिल्कुल सही है, सी पर ऑब्जेक्ट है। तो जब सी पर ऑब्जेक्ट होता है तो जो इमेज बनती है वो हमारी कहाँ बनती है, हमारी इमेज तब सी पर ही बनती है, तो आपको याद होगा। ठीक है, तो इस तरह से करके ये हमारा बनती है इमेज, ये हो गया, और ये यहाँ पर बन गई आपकी इमेज।
ये फोकस पर आया और ये यहाँ से आपका एक तरह से यहाँ से इस तरह से बन जाएगी, सी पर इमेज बनती है। और जो मैग्निफिकेशन होगा आपका वो कितना होगा, माइनस वन। क्योंकि माइनस वन क्यों होगा, क्योंकि वन होता है मैग्निफिकेशन जब उसी इक्वल इमेज बनती है। सी पर हमारी इमेज हमेशा इक्वल बनती है। ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रहा है, आप इसको सही से कर सके देख सकते हो बना करके स्केल से। तो हमारा ऑप्शन बी हमें करेक्ट लग रहा है, क्योंकि देखो यहाँ पर सेम हाइट की इमेज बनेगी सी पर और इन्वर्टेड है इसलिए माइनस में होता है। ये तो आपको पता है कि इन्वर्टेड इमेजेस माइनस में होती हैं। फोकल लेंथ माइनस में क्यों, क्योंकि लेफ्ट साइड की डिस्टेंसेस माइनस में होती हैं। तो B option is correct. C option क्या है, minus three is the focal length and will produce an image of magnification plus one. अब प्लस वन इसलिए नहीं है क्योंकि ये रियल और vertical, real sorry real inverted image है, इरेक्ट और वर्चुअल इमेज नहीं है, तो सी रॉन्ग हो गया। और D option minus six focal length, ये भी रॉन्ग है। तो आंसर हमारा क्या आ जाता है, आंसर हमारा आ जाता है ऑप्शन बी। बहुत ध्यान से देखना, वन सेंटीमीटर का स्क्वायर है, थ्री स्क्वायर्स हैं, लेफ्ट साइड है, तो माइनस थ्री हो गया फोकल लेंथ और माइनस सिक्स पर आपका ऑब्जेक्ट रखा है। इसी पर जब सी पर ऑब्जेक्ट होता है तो उसी पर इमेज बनती है और जो इमेज की हाइट है उतनी ही बड़ी इमेज बनती है, और चूंकि इन्वर्टेड और रियल इमेज बनती है इसलिए माइनस वन मैग्निफिकेशन होता है। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री क्या दिया है, the angle of incidence from air to glass at the point O on the hemispherical glass slab is. यहाँ पर पॉइंट ओ कहाँ पर है, ये क्यू है, ये पी है, ये ओ है, हमें यहाँ पर देखना है। पूछे आपसे एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पर क्या होगा। अब देखो ये तो सीधी रे जा रही है ना, ये यहाँ पर कहीं भी मुड़ नहीं रही है, यानी कि जो रे मुड़ती है नॉर्मल के साइड या नॉर्मल से अवे, वो नहीं हो रहा है, यानी जिस रूट से आ रही है उसी रूट पे जा रही है। तो जो एंगल हुआ इंसिडेंस का वो क्या हुआ, ज़ीरो हुआ। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। जब भी इस तरह की सीधे रे दिखाई जाएगी तो क्या हुआ, एंगल ऑफ इंसिडेंस ज़ीरो हुआ, क्योंकि नॉर्मल से ज़ीरो एंगल बन रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या हो गया, आपका ऑप्शन दिया है, option A is given forty five, B zero degree, C ninety degree, D one eighty. तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट है। तो आंसर क्या है आपका, बी दैट इज ज़ीरो डिग्री। तो जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है यहाँ पर, एंगल ऑफ इंसिडेंस वो कितना आ रहा है यहाँ पर आपका, ज़ीरो डिग्री। क्लियर आ रहा है समझ में अच्छे से, वेरी गुड। ट्वेंटी फोर क्या है, a prism A B C with B C as base is placed in different orientations. A narrow beam of white light is incident on the prism as shown below figure. In which of the following diagrams after dispersion the third color from the top of the spectrum corresponds to the color of the sky?
ऊपर से आपको देखना है फ्रॉम द टॉप, ये ध्यान रखना है, from the top of the spectrum corresponds to the colour of the sky. Colour of the sky क्या होता है? ब्लू कलर। मीन्स हमें ऊपर से तीसरा कलर ब्लू किस सिचुएशन में दिखेगा। देखो ये जो सिचुएशन बन रही है इसमें क्या हो रहा है, फर्स्ट में जब बेस डाउन रखा हुआ है कुछ लाइट इस तरह से करके आपका होगा, ये रेड होगा, ये वायलेट होगा, तो वायलेट इंडिगो ब्लू होता है, ठीक है ना, कुछ इस तरह से होता है ना, विवग्योर होता है आपका, विवग्योर, ठीक है। तो यहाँ तो नीचे से तीसरा दिख रहा है, इस कंडीशन में आपका ऊपर से तीसरा हो जाएगा, कुछ इस तरह से हो जाएगा ये, यहाँ पर ये वी हो जाएगा, यहाँ पर ये आर हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका विवग्योर ये दिखेगा। तो हमारा वी ऑप्शन यहाँ पर जो सेकंड वाली फिगर है ये करेक्ट है, सेकंड वाली फिगर करेक्ट आ रही है। अब ये दोनों में तो नहीं होगा कुछ, ठीक है, ये दोनों तो आपका सही से प्लेस नहीं, क्योंकि जो आपका जो बेस है वो ऊपर या नीचे होगा तभी होगा इस तरह से। तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? हमारा ए रॉन्ग है, फर्स्ट ऑप्शन रॉन्ग है, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, सी और डी हमारे रॉन्ग हो जाते हैं। तो हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आ जाता है। आंसर क्या हो गया हमारा? Option B is the correct answer. तो ये आपका SECTION A का लास्ट क्वेश्चन हो गया, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन। तो इस तरह से आपने देखा कि ट्वेंटी फोर क्वेश्चन करने में सॉल्व ज़्यादा समय आपको नहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ तो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, आपको तो सीधे सीधे समझ के ऑप्शंस को टिक करना है, ठीक है, किसी को एक्सप्लेन नहीं करना है कि उसको आपको टाइम देना है। तो आप इजीली कर सकते हो। QUESTION PAPER में बहुत आसान क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं, बट अगेन एनसीईआरटी पर ही बेस्ड QUESTION PAPER आपने देख लिया अब तक ए सेक्शन कंप्लीट करते करते कि सारे क्वेश्चंस एनसीईआरटी से ही रिलेटेड हैं, एनसीईआरटी पर बेस्ड हैं। जिसने एनसीईआरटी पढ़ा है उसको सब कुछ आएगा। और एक बात और बताते चलूँ कि हमारे चैनल पर जो वीडियोस आप देख रहे हो सारे एनसीईआरटी बेस्ड ही मैं आपको लेक्चर देती हूँ। तो आपको कहीं भी कंफ्यूजन है आप जा कर के प्लेलिस्ट में वीडियो ऑन कर सकते हो, देख सकते हो।
तो समझ लिया होगा आपने अच्छे सारे क्वेश्चंस को। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में सेक्शन बी के साथ। सेक्शन बी के भी 24 क्वेश्चंस हैं, उनको भी हम सिंगल वीडियो में करेंगे। फिर सेक्शन सी देखेंगे जिसमें हमें 12 क्वेश्चंस देखने हैं, ठीक है। अब जो सिंगल सिंगल क्वेश्चंस कई बार होता है किसी बच्चे का मन है केवल एक क्वेश्चन देखना चाहता है, तो आप क्वेश्चन नंबर सेम रखना है मुझे सैम्पल पेपर का, और सिंगल क्वेश्चन मैं अपलोड करने जा रही हूँ सिंगल सिंगल क्वेश्चन फॉर्म में शॉर्ट वीडियो में इन वन मिनट वीडियो। तो वो आप अपना किसी भी समय आपने खोला आप देख सकते हो। तो आप शॉर्ट वीडियोस चैनल पर जाकर देख सकते हो। Thank you.